Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारा मैथ्स का चैप्टर जिसका नाम है ट्रेन्स, और आज हम करेंगे इसका पार्ट टू। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। देखिए, सबसे पहले हम करेंगे इस पे हमारा ट्रेडिशनल मेथड जो मैंने आपको बताया फॉर्मूला के बेस पर, और दूसरे उसके बाद हम लगाएंगे इस पे गैप मेथड। गैप मेथड के लिए मैंने आपको बताया था कंडीशन होनी चाहिए कि एक सिंगल मूविंग ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है, सिंगल चीज़ होनी चाहिए जिसकी स्पीड होगी। दूसरा, हमारे पास डिस्टेंस का गैप होना चाहिए और time का गैप होना चाहिए जिससे हम निकाल सकते हैं स्पीड। तो हमारे पास यहाँ पर एक ट्रेन आ गई है जो चल रही है, डिस्टेंस आ गया एक ये, डिस्टेंस आ गया एक ये, यानी डिस्टेंस का गैप निकल जाएगा। time एक ये है, time एक ये है, यानी time का गैप निकल जाएगा। तो इस पर हम गैप वाला मेथड लगा सकते हैं। पर हम अपने सॉल्यूशन की शुरुआत करेंगे ट्रेडिशनल मेथड से। तो चलिए देखते हैं ट्रेडिशनल मेथड में क्या होगा कि हमारे पास एक ट्रेन है जो एक यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है। पहले ब्रिज को, यानी लेंथ ऑफ ट्रेन प्लस पहला ब्रिज आ गया 300 मीटर, उसको वो क्रॉस कर रही है ट्वेंटी वन सेकेंड में। ट्वेंटी वन आ गया उसका time इंटू स्पीड आ गया, उसका टोटल डिस्टेंस का फॉर्मूला लग गया, distance is equals to speed into time. Second case देखते हैं, length of train plus 240 metre is equals to time into speed of train. Speed of train दोनों में कॉमन है तो हम इसको इसका डिनोमिनेटर बना देंगे, तो हमारे पास इक्वेशन बनेगी कुछ ऐसी। ये हमने इक्वेट कैसे की, ये हमने स्पीड ऑफ ट्रेन को हमने माना कॉमन और उसके बेसिस पे हमने इसको इक्वेट कर दिया, ठीक है। अब हम करेंगे इसे सॉल्व। तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, six L T plus eighteen hundred is equals to seven L T plus seven into two forty जो भी आया, ठीक है। तो सिक्स इधर जाएगा, ये इधर जाएगा, तो हमारे पास इक्वेशंस आ गई ऐसी, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, एल टी की वैल्यू आ जाएगी eighteen hundred minus seven into two forty. अब सेवन इंटू टू फोर्टी थोड़ी मुश्किल कैलकुलेशन है, तो हम क्या करेंगे, सिक्सटी कॉमन ले लेंगे। सिक्सटी इंटू थर्टी होता है eighteen hundred, seven as it is आया, सिक्सटी फोर ज़ा होता है टू फोर्टी। अब इसे सॉल्व करना थोड़ा आसान हो गया, सेवन फोर ज़ा होता है हमारे पास ट्वेंटी एट, यानी sixty into two one hundred and twenty metres आ गई लेंथ ऑफ ट्रेन। तो इन ऑप्शन ए आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये था हमारा ट्रेडिशनल मेथड। अब हम करेंगे गैप वाले मेथड के बेसिस पर। मैंने आपको क्या कहा था, हमें डिस्टेंस का गैप चाहिए और time का गैप चाहिए, तो हमारे पास स्पीड ऑफ ट्रेन आ जाएगी। डिस्टेंस का गैप है हमारा सिक्सटी का, time का गैप है हमारा थ्री सेकेंड का। तो स्पीड ऑफ ट्रेन आ गई ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। अब इस ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड का मतलब क्या हुआ कि एक सेकेंड में ट्रेन जो है ट्वेंटी मीटर का डिस्टेंस कवर कर रही है। तो हम time में से कोई भी एक उठा लेंगे, मैंने उठाया ट्वेंटी वन सेकेंड। अगर एक सेकंड में वो ट्वेंटी मीटर कवर कर रही है तो ट्वेंटी वन सेकेंड में वो twenty into twenty one distance cover करेगी, यानी कि चार सौ बीस मीटर का डिस्टेंस कवर करेगी। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ट्वेंटी वन सेकेंड में वो तीन सौ मीटर के पुल को पार कर रही है। टोटल डिस्टेंस वो चार सौ बीस कर रही है, जिसमें से तीन सौ मीटर है हमारे पास एक ब्रिज, तो ट्रेन के डिस्टेंस आ गया वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी मीटर। तो गैप वाले मेथड से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व भी कर सकते हैं। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को आपने खुद अटेम्प्ट करना है। जिन बच्चों ने गैप वाला मेथड अपनाना है उनको एक हिंट दे देता हूँ कि एक डिस्टेंस है आपके पास ज़ीरो जो कि होगी बॉय की लेंथ, दूसरा डिस्टेंस है आपके पास प्लेटफॉर्म का, तो डिस्टेंस का गैप आ गया एक सौ दस। time का गैप आप निकाल सकते हो, तो डिस्टेंस का गैप भी आ गया, time का गैप भी आ गया। आपको बस जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने गैप वाला मेथड लगाया वैसे मेथड लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और अपना आंसर जो है कमेंट सेक्शन में पोस्ट कीजिए। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब हमारा क्वेश्चन जो है ये एक नए टाइप का क्वेश्चन है, तो ये मैं आपको सॉल्व करने को नहीं दूंगा, मैं पहले आपको सिखा देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि इंक्लूडिंग time ऑफ स्टॉपेज, यानी अगर ट्रेन रुक रुक के अलग अलग स्टेशन पर रुक रुक के चलती है तो उसकी स्पीड पाई जाती है ट्वेंटी एट किलोमीटर पर आवर। पर अगर वो कहीं रुकती नहीं है, यानी विदाउट स्टॉपेज वो चलते रहती है, तो उसकी स्पीड पाई जाती है फोर्टी टू किलोमीटर पर आवर। तो आपको बताना है कि ऑन एन एवरेज ट्रेन हर स्टेशन पर कितने time के लिए रुकती है, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को एक ऐसी चीज़ से समझने की कोशिश कीजिए। सपोज कर लीजिए कि मैंने आपको एक डिस्टेंस दिया है भागने के लिए, ठीक है। आपकी स्पीड है फोर्टी टू किलोमीटर पर आवर, ठीक है। आप इस स्पीड से इस डिस्टेंस को कवर कर सकते हो, पर आपका स्टेमिना कम था जिसकी वजह से आपने दो तीन जगह ब्रेक मारी। तो जब आप मेरे मुझ तक पहुंचे, मैं इस पॉइंट पर खड़ा हूं, ठीक है, जब आप मुझ तक पहुंचे तो मैंने देखा कि मुझ तक पहुंचने के लिए आपकी एवरेज स्पीड आई अट्ठाईस किलोमीटर पर आवर। मुझे ऐसा क्यों लगा कि आपकी स्पीड अट्ठाईस किलोमीटर पर आवर है? क्योंकि मैंने ये डिस्टेंस डिवाइडेड बाय आपने जो time लिया है मुझ तक पहुंचने के लिए, उस फॉर्मूले से आपकी स्पीड निकाली। मैंने ये नहीं देखा कि आप फोर्टी टू किलोमीटर पर आवर की कंसिस्टेंट स्पीड से भागे हो, बस स्टेमिना कम होने की वजह से आपने बीच में ब्रेक्स ली हैं, ठीक है। मैंने अपने फॉर्मूला के हिसाब से आपकी स्पीड निकाली, पर आपकी असली स्पीड जो थी वो थी फोर्टी टू किलोमीटर पर आवर, क्योंकि आप इसी स्पीड से भागे हो। तो इसका जो गैप आ रहा है, यानी कि फोर्टी टू और ट्वेंटी एट का गैप आ रहा है, वो क्यों आ रहा है? क्योंकि आप बीच में रुके थे। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप कैसे करते हो? ऐसे क्वेश्चंस के लिए आप सबसे ऊपर लिखते हो गैप, कि आपका कितना गैप आ रहा है, डिनोमिनेटर में लिखते हो ओरिजिनल स्पीड। तो गैप आ रहा है हमारा forty two minus twenty eight kilometre per hour का, ओरिजिनल स्पीड है फोर्टी टू, यानी कि Fourteen divided by forty two hours, क्योंकि किलोमीटर पर आवर की बात चल रही है ना, किलोमीटर पर आवर, तो हमारा जो time आएगा वो भी आवर में ही आएगा, यानी कि वन बाय थ्री और एक घंटे का तीसरा हिस्सा क्या होगा, ये तब निकलेगा जब हम घंटे को मिनट्स में कन्वर्ट कर देंगे, यानी साठ मिनट का तीसरा हिस्सा निकालेंगे यानी बीस मिनट। तो बीस मिनट आ गया हमारा वो time जितना उस ट्रेन ने स्टॉप किया है ऑन एन एवरेज स्टेशंस पर। एक बार फिर बता देता हूँ कैसे आया। ये था फॉर्मूला, न्यूमिनेटर में निकाला हमने गैप, डिनोमिनेटर में रखा हमने ओरिजिनल। तो हमारी एक फ्रैक्शन आई जो कि थी आवर्स में, क्योंकि हमारी स्पीड है किलोमीटर पर आवर में, अगर मीटर पर सेकंड में होती तो ये सेकंड में आता, ठीक है। तो हमारा आंसर था मिनट में। हमने क्या किया, वन आवर को कन्वर्ट कर दिया सिक्सटी मिनट में, सिक्सटी मिनट को थर्टी थ्री से डिवाइड किया, हमारा फाइनल आंसर आ गया ट्वेंटी मिनट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए ऐसा क्वेश्चन होता है पूरे एजम्पशन पर। कैसे, दो ट्रेन हैं, उनकी स्पीड की रेशियो दी हुई है सेवन इज टू नाइन, यानी एक की स्पीड अगर सेवन यूनिट है तो दूसरी की स्पीड होगी नाइन यूनिट। अब both of them are moving in same direction, यानी रिलेटिव स्पीड माइनस होगी। Both crosses a pole in four second and six second respectively, यानी कि सेवन यूनिट जिसकी स्पीड है वो कर रही है फोर सेकंड में पोल को क्रॉस, नाइन जिसकी स्पीड है वो कर रही है सिक्स सेकंड में पोल को क्रॉस। तो हम लिख लेते हैं train one, train two, speed and time. तो ट्रेन वन की स्पीड है सेवन, दूसरी की है नाइन, वो कर रही है फोर सेकंड में आ, पोल को क्रॉस, दूसरी वाली कर रही है सिक्स सेकंड में पोल को क्रॉस, ठीक है। तो डिस्टेंस होता है स्पीड इनटू time, डिस्टेंस आ गया सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, तो यानी ट्वेंटी एट आ गई हमारी टी वन ट्रेन की लेंथ और फिफ्टी फोर आ गई हमारी टी टू ट्रेन की लेंथ। हमारी टोटल लेंथ हो गई ट्वेंटी एट प्लस फिफ्टी फोर, यानी टोटल लेंथ होगी हमारी एटी टू यूनिट। अब टोटल लेंथ है हमारी 82 यूनिट, रिलेटिव स्पीड होगी हमारी 9 माइनस सेवन, क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हमारी time आ जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है ना time, तो time आ जाएगा हमारे पास 41 second, which is option C. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेन है जिसकी स्पीड है 20 मीटर पर सेकेंड, वो एक पोल को 24 सेकेंड लेस में क्रॉस करती है, then time it takes to cross a platform thrice of its length. यानी अगर ट्रेन की लेंथ को हम एल माने तो प्लेटफॉर्म की लेंथ हो जाएगी थ्री टाइम्स एल। अब हम क्या करेंगे, अपना फॉर्मूला लगाएंगे। देखिए डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है time, यहाँ पर दिया है 24 सेकंड लेस, यानी कि यहाँ पर सब्ट्रैक्शन की बात चल रही है, तो three L upon S minus L upon S equals to चौबीस, ठीक है।
बड़ी वाली चीज़ में से छोटी वाली चीज़ माइनस की और हमने गैप लिख दिया जो कि है ट्वेंटी फोर लेस। तो हम क्या करेंगे, एल अपॉन एस कॉमन ले लेंगे, three minus one is equals to twenty four, इसका रिजल्ट आया टू, टू इसको काट देगा तो हमारे पास आ गया L is equals to twelve S. S की वैल्यू क्या है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, तो एल हमारा आ गया twelve into twenty which is equals to two forty metre. तो हमारा फाइनल आंसर आ गया option E none of these. अब यही क्वेश्चन मैं आपको गैप वाले मेथड से कराता हूँ। देखिए ट्रेन की स्पीड है हमारे पास ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, time का गैप इन्होंने खुद ही दिया हुआ है ट्वेंटी फोर सेकेंड लेस, लेस या मोर होएगा यानी गैप की बात चल रही है। time का गैप है हमारे पास ट्वेंटी फोर। अच्छा डिस्टेंस का गैप क्या होगा, थ्री एल है प्लेटफॉर्म, एल है ट्रेन की लेंथ, तो टू एल, तो डिस्टेंस अपॉन time आता था हमारा speed, L is equals to speed into twelve, speed की वैल्यू क्या है ट्वेंटी, ट्वेंटी भरेंगे वही इक्वेशन दोबारा बन जाएगी, तो टू फोर्टी मीटर आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो कुछ नहीं किया हमने, वही चीज़ अप्लाई की, हमने डिस्टेंस का गैप देखा यहाँ से, time का गैप उन्होंने क्वेश्चन में ही दिया हुआ था, डिस्टेंस अपॉन time होता है स्पीड, स्पीड की वैल्यू है ट्वेंटी मीटर, सारी वैल्यूज पुट की टू हंड्रेड एंड फोर्टी मीटर आ गई ट्रेन की लेंथ। तो हमारा फाइनल आंसर आ गया option E none of these. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। कह रहे हैं कि एक ट्रेन जो है seven by eleven of speed पर चलेगी तो बाईस घंटे पर अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचेगी। अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड पर चलती तो कितना time वो सेव कर दी। उन्होंने ये नहीं पूछा कि कितने time में पहुंचेगी, उन्होंने कहा कि कितना time वो सेव करेगी, यानी कि दोनों time का डिफरेंस। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आपने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर में किए हुए हैं जहाँ पर हमें फ्रैक्शन में दिया होता थी कोई स्पीड या कुछ भी दिया होता था, हम एक ओरिजिनल लेते थे, एक न्यू लेते थे, फिर उसको कन्वर्ट करते थे। वही चीज़ आपने सारी लगानी है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पाँच सेकंड का मैं time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए, अपना time लीजिए और इस क्वेश्चन को जो मर्जी हो जाए किसी भी हाल में, जिन बच्चों ने रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर लगाया है इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर आ गया होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी एट आवर्स। तो अब जिन बच्चों का इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आया उनके लिए मैं सोल्यूशन लेके आ रहा हूँ। हमने क्या कहा, मैंने आपको कहा कि seven by eleven of speed, यानी कि स्पीड की एक हमें फ्रैक्शन दी हुई है जिसमें एक न्यू स्पीड होगी, एक ओल्ड स्पीड होगी। ओल्ड स्पीड कौन सी होती है, ओरिजिनल वाली, और ओरिजिनल चीज़ क्या होती है जो हमेशा डिनोमिनेटर में होती है। तो इलेवन यूनिट्स हमने मान लिया ओरिजिनल स्पीड थी, इन्होंने कहा है कि seven by eleven of speed, कुछ मोर लेस इंक्रीज डिक्रीज की बात नहीं कही है। अगर ऐसा नहीं किया कहा होता तो हमारा न्यूमिनेटर ही हमारा न्यू स्पीड बन जाती है, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि इसको हम कन्वर्ट कर देंगे time में। time में कैसे कन्वर्ट होगा, जब ये इन्वर्स हो जाएगा स्पीड का, तो इलेवन इस टू सेवन आ गई हमारी time की रेशियो। अब उन्होंने कहा है कि सेवन बाई इलेवन की स्पीड पर चल रही है, यानी कि अगर वो उस सेवन वाली स्पीड, सेवन यूनिट्स वाली स्पीड पर चल रही है तो वो बाईस घंटे ले रही है। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि वो इलेवन यूनिट्स ले रही है, तो इलेवन की वैल्यू आ गई ट्वेंटी टू आवर्स, तो वन की वैल्यू आ गई टू आवर्स। अब उन्होंने कहा है कि अगर वो ओरिजिनल पे चलती तो कितना time सेव करती। अगर वो ओरिजिनल पे चलती तो वो सात यूनिट का time लेती, ठीक है, यानी कि सेवन टू ज़ा फोर्टीन आवर्स लेती, पर हमें उन्होंने फोर्टीन आवर्स नहीं पूछा, उन्होंने सीधा कहा कि बताओ कितना time सेव कर रही है। तो आपको दिख रहा है कि time जो सेव हो रहा है वो eleven minus seven four unit का time सेव हो रहा है। वन यूनिट की वैल्यू है टू आवर्स, तो फोर यूनिट की वैल्यू होगी four into two which is equals to eight hours, जो कि है ऑप्शन सी। और मैंने आपको पहले ही बताया हमारा ऑप्शन सी है हमारा फाइनल आंसर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन पाँच सेकंड का मैं time दे रहा हूँ आपको, वीडियो को पॉज कीजिए, अपना time लीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। दो ट्रेन्स हैं सेम लेंथ की, हमने एल एज्यूम कर ली उनकी लेंथ, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं, ऑपोजिट डायरेक्शन यानी स्पीड में एडिशन होगी, ठीक है। पिलर को क्रॉस करती हैं, एक करती है अठारह सेकंड में, एक करती है बारह सेकंड में, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर time की रेशियो आ गई वन और टू ट्रेन के लिए। पहली ट्रेन 18 सेकंड में क्रॉस करती है, दूसरी ट्रेन 12 सेकंड में क्रॉस करती है, ठीक है। ये मैंने time की रेशियो कैसे ले ली, जब मैंने देखा कि हमारी ट्रेन की लेंथ सेम थी। अगर ट्रेन की लेंथ सेम नहीं होती तो हम ये चीज़ कभी नहीं लेते। क्यों? क्योंकि ये चीज़ पॉसिबल हो सकती थी कि एक ट्रेन लंबी है लेंथ में, एक ट्रेन छोटी है लेंथ में, जिसकी वजह से time का डिफरेंस भी आ सकता था। ट्रेन की लेंथ सेम थी तो मैंने ये वाला मेथड अपना लिया कि time की हमारे पास आ गई एटीन इस टू ट्वेल्व, तो स्पीड हो जाएगी हमारे पास ट्वेल्व इस टू एटीन की फॉर्म में, यानी कि टू इस टू थ्री की रेशियो में आ जाएगी हमारी स्पीड। अब उन्होंने कहा है कि how long will train take to cross each other. अब हमारी स्पीड आ गई है two is to three, addition होनी है स्पीड की, मैंने आपको बताया था ऊपर ही लिखा हुआ है एडिशन होनी है, तो हमारी नेट स्पीड आ जाएगी टू प्लस थ्री फाइव यूनिट्स की। रिलेटिव स्पीड है हमारी फाइव यूनिट्स की। अब लेंथ क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी टू टाइम्स एल, ठीक है। पर अभी तक हमें पता नहीं है कि एल क्या होगा, ठीक है। एल हमें दिया नहीं है ना क्वेश्चन में, तो एल कैसे निकलेगा? एल होता है बेसिकली डिस्टेंस, डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू time. स्पीड है टू यूनिट और time है एटीन, तो एटीन इंटू टू ले लो, लेंथ आ गई थर्टी सिक्स यूनिट्स, ठीक है। आप एटीन इंटू टू ले लो या ट्वेल्व इंटू थ्री ले लो, थर्टी सिक्स ही आएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा है कि two train of same length, तो थर्टी सिक्स यूनिट ही आएगा। हमारे पास एल की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स, तो टू टाइम्स एल हो जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू। सेवेंटी टू को जब आप फाइव से डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, फाइव वन ज़ा फाइव ट्वेंटी टू, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी पॉइंट फोर। तो हमारे पास आ गया हमारा option A fourteen point four second. ठीक है, एक बार फिर बता देता हूँ ये क्वेश्चन मैंने कैसे किया। सबसे पहले हमने time ले लिया ट्रेन वन और ट्रेन टू के लिए which is 18 second and 12 second, उसको कन्वर्ट कर दिया स्पीड में ट्वेल्व इज़ टू एटीन, जिसको हमने और शॉर्ट किया क्योंकि स्पीड जो थी वो एज्यूम्ड थी, हमने time से कन्वर्ट की थी। Time एज इट इज़ रहेगा, time को आप शॉर्ट नहीं करोगे, स्पीड को आपने शॉर्ट कर लिया क्योंकि आपने एज्यूम की थी। तो टू इज़ टू थ्री आ गई उसकी रेशो, ये वाला पॉइंट कट गया, ठीक है। टू इज़ टू थ्री उसकी थी रेशो और उन्होंने कहा कि अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है, यानी कि एडिशन होगी स्पीड की, तो फाइव यूनिट्स हमारे पास आ गई रिलेटिव स्पीड। अब दो दो ट्रेन्स थी, दोनों एक की लेंथ हमने एल एज्यूम की थी, तो दो की लेंथ हो जाएगी हमारे पास टू टाइम्स एल, तो टू टाइम्स एल को हमने फाइव से डिवाइड करते तो हमारे पास आ जाता time taken to cross each other. पर time वो कब आता जब हमें एल की वैल्यू पता होती। एल की वैल्यू हमें पता नहीं थी ना, हमें क्वेश्चन में दी थी, तो हमने खुद से निकाली। कैसे निकाली? Distance equals to speed into time. तो डिस्टेंस यहाँ पर होगा एटीन इंटू टू थर्टी सिक्स, या फिर ट्रेन टू के लिए देख लीजिए ट्वेल्व इंटू थ्री थर्टी सिक्स। क्यों? क्योंकि दोनों की ट्रेन की जो लेंथ थी वो सेम ही आनी है, तो थर्टी सिक्स यूनिट जो है हमारा सेम लेंथ आ रही है। थर्टी सिक्स आ गई हमारी एक ट्रेन की लेंथ। मैंने आपको कहा था कि टू एल पे काम करना है, यानी कि सेवेंटी टू होगी टोटल लेंथ। रिलेटिव स्पीड आ गई हमारी पाँच यूनिट, जब हमने डिवाइड किया हमारा आंसर आ गया फोर्टीन पॉइंट फोर सेकेंड। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Two trains running in opposite direction, यानी कि स्पीड में एडिशन होगी, ठीक है। Cross a man in twenty seven second and seven second respectively. अब देखते हैं कि ट्रेन वन और ट्रेन टू जो है, ट्रेन वन जो है ट्वेंटी सेवन सेकंड में कर रही है, ट्रेन टू जो है सेवनटीन सेकंड में कर रही है। अब देखिए उन्होंने टू ट्रेन्स की बात की है पर इनकी लेंथ की बात नहीं की, तो हम ये जो time को स्पीड में कन्वर्ट करते थे ऐसे मेथड से नहीं कर सकते। ट्रेन वन जो है ट्वेंटी सेवन सेकंड ले रही है, ट्रेन टू जो है सेवनटीन सेकंड ले रही है। अब हम ट्रेन वन की लेंथ एज्यूम कर लेंगे एल वन, ट्रेन टू की लेंथ एज्यूम कर लेंगे एल टू। डिस्टेंस है हमारे पास, डिस्टेंस अपॉन time होता है स्पीड, तो डिस्टेंस अपॉन time आ गया हमारे पास स्पीड। तो दोनों ट्रेन्स की हमारे पास स्पीड आ गई, दोनों ट्रेन्स की हमारे पास लेंथ आ गई जो अभी हमने निकाली। नेक्स्ट लाइन कह रही है while they cross each other in 23 second, यानी कि L one plus L two divided by 23 second equals to relative speed. Relative speed क्या होगी इसमें? स्पीड वन प्लस स्पीड टू, मैंने आपको बताया था यहीं पे कि एडिशन होगी। अब हम सारी वैल्यूज पुट करेंगे और इक्वेशन को वन बाय वन सॉल्व करेंगे। तो इस इक्वेशन में हमें वैल्यूज़ भरनी है। एल वन था हमारे पास बेसिकली हमारे पास L one divided by twenty seven था एस वन के बराबर, तो हमने इसको इस तरफ ले लिया, हमारे पास एल वन आ गया ट्वेंटी सेवन एस वन, तो हमने एल वन को एस वन की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, हमारे पास आ गया S one into twenty seven. Similarly हमारे पास एल टू आ जाएगा S two into seventeen divided by twenty three is equals to S one plus S two, ठीक है। तो इसे सॉल्व किया, twenty seven S one plus seventeen S two is equals to twenty three S one plus twenty three S two. S one S one four S one is equals to seventeen six S two, तो हमारे पास आ गया S one divided by S two is equals to six by four which is equals to three by two. हमारे पास रेशियोज आ गई S one is to S two की three is to two which is option C. तो इसी के साथ हमारा ट्रेन्स का पार्ट टू जो है वो होता है एंड। हमारे नेक्स्ट वीडियो में पार्ट थ्री लेके आऊँगा जो कि होगा हमारा फाइनल पार्ट, और उसमें थोड़े अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जिसको करने में आपको मज़ा आएगा, थोड़ा दिमाग खुलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.